सोलंग में कुछ दिनों से पानी की भारी किलत चल रही हैं। तो बे इस पारे में कुछ भी पस्ट्रूप से नहीं कह सकते कि इसकी बज़ा क्या रही होगी। वहीं जब नगर निगम की कमिशनर से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि कुछ समय पहले आईपियच की पाई फटने की बज़ा से पानी की कलत आई थी। लेकिन अब पानी की आप पूर्ती में कोई कमी नहीं है। नगर निगम आयुक प्रशांत सरकैक ने बताया कि आईपियच विभाग द्वारा अब उनकी मांग के अंजार पानी की आप पूर्ती दे रहा है। कुछ दिन पहले पानी की किलत शहर में आई थी लेकिन अब इस त्रूटी को दूर कर लिया गया है। अब भश्य में शहरबासियों को एक दिन छोड़ कर पानी दिया जाएगा। नगर निगम के पास अब पानी की कोई भी कमी नहीं है। सभी बार्डों को बराबर पानी दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि कुछ घरों में कभी कभी तकनीकी खराबी के कारण पानी की आप पूर्ती नहीं हो पाती लेकिन अब इस मस्या को भी नगर निगम हल करने का प लेकिन कभी कभी functional problems आ जाते हैं जैसे कि आई पेज का पानी का supply टूट जाती है या बिजली टूट जाती है तो ऐसे में पानी का थोड़ा जो distribution का time plan होता है वो थोड़ा साथ डगमगा जाता है तो इसको मद्दे नजर देखते हुए पूरे शहर में alternate days पे supply की जा रही है ताक कि जिस दिन जिसकी बारी हो इसको cover किया जाए और इसके अलावा हमें पानी की regular supply मिल रही है इसमें को ऐसी दिक्कत नहीं आ रही है और कुछ areas ऐसे होते हैं कभी-कभी area में पानी गया होता है लेकिन कुछ खास गरों में problem होती है क्योंकि उनकी location में कुछ blockage होती है या जैसे complaint आती हैं वैसे वैसे मकानों का वैसे वैसे निवर्वारन किया जाता है उनकी समस्याओं का तो अब आने वारे में कोई पानी की दिक्कत नहीं आएगी जी क्योंकि जब तक हमें supply आ रही है और supply अभी तक अच्छी आ रही है तो जब तक supply चलती रहेगी पानी की कोई दिक्कत नहीं आएगी alternate days पे लोगों को पानी मिलता रहेगा